हेलो गाइस वेलकम और माई यूट्यूब चैनल आज किस वीडियो में बात करने जा रहे हैं यहाँ पर जो HPSSC जो स्टाफ सेलेक्शन कमिशन था उसकी फंक्शनिंग जो है वो सस्पेंट की गई थी तो उसको अभी जल्दी स्टार्ट करने के जो गौर्णमेंट है डिसीजन लेने जा रही है तो बात कर लेते हैं न्यूज इसके रिगाडिंग लगी हुए वीडियो के अंट तक बने रहे हैं आपको डिटेल्ड इंफ्रमेशन प्रवाइड करवाई जाएगी और कब सारे रिक्यूट्मेंट हो सकते हैं तो आप देख स खते हैं यह भरती प्रिक्षा पेपर लिग स्केंडल सामने आने के बाद सस्पेंट चल रहे हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चाहन योग मेरू के कारियों को चलाने के लिए सरकार ने विवस्ता कर दिया है परसनल बिबाके श्पेशल सेक्टरी की और से जारी निर्देशों सरकार की और से जारी इन अदेशों के बाद अब कमिशन के कर्वचारियों के बेतन स्बंदी अन्य मामलों का हल हो जाएगा ऐसा माना जा रहा है कि सरकार की और से बतोर होडी न्यूक्त की गई बीसी मिर्कुर जल्द OST को डीडियो पावर दे सकती है जिससे यहां फनाइंस क रुके काम हो सकेंगे बता दे कि बताते चले कि पहले किमिशन का चेर्मेन एहचोंडी होता था। उनके पास आगे D Buddio पावर डीफ्टी सेक्ट्री या सेक्ट्री को देने की पावर थी लेकिन 3 December को पेपर लिक मामले सामने आने के बाद उसके परांद एके बाद एक आठ गृपतारियों के चलते कमिशन पर बिठाई गई जांच के बाद सरकार के और से करमचारी चारियों को योगो सस्पेंड कर दिया गया था सेक्टरी और डिफ्टी सेक्टरी जहां से भटा दिये गए थे ADC हमिरपूर जितेंदर संजैटा को सरकार ने कमिशन का OSD न्यूकत किया है लेकिन उनके पास अभी तक डीडियों पापर नहीं है इसके अलाबा अगामी दिनों में कईयों ने रिटाइड होना है तो कईयों की प्रमोशन डिवे ऐसा मना जा रहा है कि सरकार के और से जहां की गई HD की न्यूकती के बाद कम से कम संसाधन के बलाजमों किसमस्यों का समाधान हो सकेगा उदर कमचारी चैनल योगन में तिनात OSD चिटेंट संजाटा ने पूछे जाने पर पूछटी किये कि DC मिरपूर को सरकार ने यहां पर HD निक्त किया है इस बारे में अदेश उनके पास पहुंच चुके है तो यह कंप्लीट जो न्यूस है यह सिर्फ जो अपने उनके परसनल जो स्टाप सेलेक्शन कमिशन के अपने रेटाइर्मेंट और प्रमोशन से लेटर जो काम थे जहां सेलरी से जो काम थे जहां इंप्लाइस की जो अंदर होते हैं जुरूरी काम उनहीं के लिए इनको होट किया दूस, तो अभी हो सकता है कि जो रेक्ष्फ हों गे उनके लिए कुछ एक ताइम लग सकता है मतलभ जो स्टाप सेलेक्शन कमिशन है चैनल को सब्सक्राइब कर लें जब भी न्यू अपडेट आएगी तो आपको अपडेट करवा दिया जाएगा थेंक्यू